PM modi और अडानी की मुश्किलें अब बढ़ने वाली हैं, क्योंकि जिस मामले से बचने की कोशिश केंद्र सरकार कर रही थी, या ये भी कह सकते हैं कि अपने मित्रों को बचाने की जिस मामले से कोशिश की जा रही थी, अब वो मामला जांच के घेरे में आ चुका है। और विपक्ष अब दावा कर रहा है कि सरकार को घेरने के लिए कांग्रेस ने ऐसा जाल बिछाया है कि इस बार मोदी के दोस्त किसी भी कीमत पर बच नहीं पाएंगे। तो इस रिपोर्ट में हम इसी पर चर्चा करेंगे कि कांग्रेस ने सरकार को घेरने के लिए ऐसी क्या रणनीति बनाई है जिससे बचना इस बार BJP और उनके मित्रों के लिए मुश्किल होता जा रहा है। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। सेबी प्रमुख Madhabi Puri Buch की मुश्किल कम होने के बजाय लगातार बढ़ती जा रही है। एक मुश्किल खत्म नहीं होती कि उनके सामने नई मुश्किल आ जाती है, क्योंकि देश की मुख्य विपक्षी पार्टी एक के बाद एक बड़े खुलासे करके सरकार और अडानी के साथ ही सेबी प्रमुख को लगातार घेर रही है। लेकिन अब इन सब के बीच में एक ऐसी बड़ी खबर आई है जिसने सरकार और अडानी दोनों की नींद उड़ा दी है। दरअसल ये कहा जा रहा है कि संसद की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी यानी पीएसी सेबी चीफ के खिलाफ लगे आरोपों की जांच करने वाली है। एक रिपोर्ट में यह दावा किया गया है कि कांग्रेस नेता केसी वेणुगोपाल की अगुवाई वाली पीएसी सेबी चीफ के खिलाफ भ्रष्टाचार से लेकर गलत व्यवहार तक के तमाम आरोपों की जांच करने जा रही है। रिपोर्ट में मामले से जुड़े लोगों के हवाले से कहा गया है कि जांच के सिलसिले में सेबी चीफ को इस महीने पीएसी समन जारी कर सकती है। तो अब जब से ये खबर आई है PM modi और अडानी परेशान हैं, तो इस पर भी हम बात करेंगे कि आखिर ये परेशान क्यों हैं और इस परेशानी का सबसे बड़ा कारण है पीएसी की ताकत, जो सेबी चीफ को भी कानून के कटघरे में खड़ा कर सकती है। यही नहीं, पीएसी के पास इतनी ताकत होती है कि वो PM modi को छोड़कर उनके मंत्रिमंडल के किसी भी सहयोगी और यहां तक कि किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री तक को समन कर सकती है। किसी भी संवैधानिक संस्था के प्रमुख को भी जांच के लिए बुला सकती है, पूछताछ के लिए बुला सकती है। तो ऐसे में अब सबसे पहले यह भी जानना जरूरी है कि आखिर पीएसी होती क्या है। तो पीएसी की वेबसाइट के अनुसार पब्लिक अकाउंट कमेटी गठन मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के तहत 1921 में किया गया था। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के बाद पब्लिक अकाउंट कमेटी के बाद इसे पार्लियामेंट्री अकाउंट कमेटी बना दिया गया और लोकसभा में सभापति इसके चेयरमैन हो गए। 1967 से पीएसी के चेयरमैन का पद विपक्ष के सांसद को मिला। उसके बाद से ये पद सबसे बड़े विपक्षी दल के सांसद को मिलता रहा है। तो पीएसी का चेयरमैन सबसे बड़े विपक्षी दल का नेता होता है, ये बात आपने जानी ली। और इसके अलावा इसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्यों को भी शामिल किया जाता है। तो लोकसभा के 15 और राज्यसभा के 7 सदस्यों को इसमें चयन किया जाता है, यानी चेयरमैन सहित पीएसी में कुल 22 सदस्य होते हैं। अब पीएसी की जांच के अधिकार की भी बात कर लेते हैं कि आखिर पीएसी के पास ऐसे क्या अधिकार होते हैं जिसके बारे में जैसे ही खबर आई कि BJP और अडानी खेमे में खलबली मच गई है। तो इसका मुख्य काम सरकारी खर्चों के खातों की जांच करना होता है, मतलब सरकार कहां-कहां खर्च कर रही है इसकी पूरी जानकारी निकाली जा सकती है। और आमतौर पर इसका आधार नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कि कैग की रिपोर्ट ही होती है।
अब भारत हैवी इलेक्ट्रिकल जैसी सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को छोड़कर जहां भी सार्वजनिक धन का खर्च होता है वहां वहां ये समिति जांच कर सकती है। तो पीएसी को अपनी जांच हर हाल में एक साल के अंदर पूरी करनी ही पड़ती है, ऐसा नियम है, क्योंकि इसके सदस्यों का कार्यकाल एक साल का ही होता है। और आमतौर पर इसकी रिपोर्टों में सिफारिशें होती हैं जो तकनीकी रूप से भारत सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं होती, लेकिन इसकी सिफारिशों को गंभीरता से लिया जाता है और इस रिपोर्ट को सरकार संसद में भी रखती है। लोक लेखा समिति को सरकार की कार्रवाई नोट्स की समीक्षा करने का भी अधिकार है और उसके आधार पर जांच के लिए अनुमोदन करने का भी अधिकार इस समिति के पास होता है और इतने बड़े अधिकार है, यानी साफ है कि पीएसी में विपक्ष का दबदबा रहता है, क्योंकि जिस तरह से अधिकारों के बारे में अभी हमने बात की, अभी हमने पीएसी काम कैसे करता है इसके बारे में बात की, तो इसमें निकल कर आ रहा है कि विपक्ष की अच्छी खासी भूमिका पीएसी में होती है और जहां विपक्ष मजबूत है वहां तो BJP या केंद्र सरकार या अडानी का डरना जायज है, ऐसा अब विपक्ष के द्वारा कहा जा रहा है। खैर, इसके अधिकारों के बारे में और विस्तार से समझते हैं तो इसके अध्यक्ष को भी ज्यादा अधिकार रहते हैं। ऐसे में अगर पीएसी की जांच होती है तो सेबी चीफ के अलावा मोदी सरकार भी जांच में घिर सकती है। अब क्योंकि सभी जानते हैं कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में सेबी चीफ और अडानी ग्रुप के बीच कनेक्शन बताया गया था और उसी कनेक्शन ने भारत की राजनीति में और भारत के सियासी गलियारों में जो है चर्चा का बाजार गरमा दिया था कि अडानी और सेबी चीफ का भी कनेक्शन है। इसलिए जैसे ये खबर आई थी और अब जब खबर आई है कि जांच पीएसी कर रही है, तो इसलिए जानकार दावा कर रहे हैं कि जब जांच होगी तो गौतम अडानी भी इससे अछूते नहीं रहेंगे और उनकी मुश्किलें भी बढ़ सकती हैं। तो अब इस खबर के आते ही सरकार इसलिए भी परेशान है क्योंकि अभी तक तो कांग्रेस ने माधबी पुरी को लेकर जो भी खुलासे किए हैं, सरकार से जो भी सवाल पूछे हैं, उसके जवाब भी सरकार नहीं दे पाई है। उल्टा जब इस तरह के सवालों के जवाब देने के लिए ICICI आगे आया और उसने जवाब देने की कोशिश की तो कांग्रेस ने उल्टा दोबारा उसके ही जवाबों में उसको घेर लिया और नए सवाल खड़े कर दिए। और इसके बाद से कहा जा रहा है कि कांग्रेस ने पूरी तैयारी के साथ सेबी प्रमुख पर सवाल उठाए हैं। और फिर जैसे ही अब ये खबर आई कि पीएसी सेबी चीफ को समन जारी कर सकती है, तब तो जानकार दावा कर रहे हैं कि अब तो बहुत बड़े खुलासे हो सकते हैं। मतलब सेबी चीफ तो घिरेंगे ही, उन्हें बचाने वाले भी घिरेंगे। और इसके तार कहां तक फैले हुए हैं, कौन किसे बचा रहा है, क्यों बचाया जा रहा है, किस किस का इससे संबंध है, ये सारी परतें खुलेंगी जब जांच होगी तो। और इसी वजह से BJP और अडानी की नींद उड़ी हुई है। उन्हें अब समझ नहीं आ रहा है कि इस मुश्किल से कैसे छुटकारा पाएं, कैसे निपटा जाए, क्योंकि अगर जांच में कुछ हाथ लग गया तो विपक्ष छोड़ेगा नहीं और जोर शोर से इस मुद्दे को उठाएगा। जब पहले ही अभी तक सिर्फ विपक्ष के हाथ में कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, कुछ पेपर्स आए हैं, तब कांग्रेस ने इतने सवाल खड़े कर दिए, PM modi से सीधे सीधे सवाल पूछ लिए, तो ऐसे में जब जांच भी विपक्ष ही करेगा, विपक्ष की कमेटी ही करेगी, तो उसमें तो बड़े-बड़े खुलासे हो जाएंगे और जांच में बड़े-बड़े खुलासे होने की संभावना बहुत ज्यादा है, क्योंकि जांच पीएसी कर रहा है, इसलिए इसमें किसी भी तरह की धांधली और ढिलाई की गुंजाइश नहीं है और ऐसी कोई उम्मीद भी नहीं की जा सकती इसमें कोई ढिलाई होगी। तो सेबी चीफ के खिलाफ आरोपों की जांच के मुद्दे को पीएसी के एजेंडे में ऐड किया गया। इस मुद्दे को पीएसी की 29 अगस्त को हुई पहली बैठक में एजेंडे में जोड़ा गया। संसद के समिति में सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के सदस्य शामिल होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। और पीएसी के एजेंडे में सेबी या सेबी चीफ का सीधे तौर पर तो नाम नहीं लिया गया है। वास्तव में इसे संसद के अधिनियम के तहत रेगुलेटरी बॉडीज की परफॉर्मेंस रिव्यू के रूप में शामिल किया गया है। हालांकि मामले से जुड़े अधिकारियों का यह भी कहना है कि ये बाजार नियामक सेबी से ही जुड़ा लगता है। तो अब वहीं बात करें विपक्ष के आरोपों और सवालों की, तो कांग्रेस ने ही सेबी प्रमुख से जुड़े कई खुलासे किए थे। आपको याद होगा पिछले दिनों कांग्रेस की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी जिसमें उन्होंने ICICI के साथ मोदी सरकार से भी तमाम बड़े सवाल किए थे। क्या कुछ कहा था Pawan Khera ने, पहले सुन लेते हैं।
लेकिन सेबी की चेयरपर्सन जब वो मेंबर थी, होल टाइम मेंबर थी, 2017 से 2024 के बीच में रेगुलर इनकम ICICI बैंक से ले रही थी 16 करोड़ 80 लाख। और इसको तीन अलग-अलग भागों में हमने आपको दिखाया कि तनख्वाह ले रही थी। आप सेबी की होल टाइम मेंबर हैं, आप ICICI से तनख्वाह क्यों ले रही थी, हम ये जानना चाहते हैं। ICICI प्रूडेंशियल से ले रही थी, तो बैंक से ले रही हैं, प्रूडेंशियल से ले रही हैं, और ईसॉप, आप सब समझते हैं ईसॉप, और ईसॉप पे जो टीडीएस था वो भी ICICI ही दे रहा था। ICICI बैंक एक महत्वपूर्ण बैंक, सेबी की चेयरपर्सन एक महत्वपूर्ण रेगुलेटरी बॉडी की सबसे ऊंचे पद पर बैठी व्यक्ति, अधिकारी, तनख्वाह ले रही हैं एक और जगह से।
Pawan Khera ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई बड़े खुलासे किए थे, जिसमें सबसे बड़ी बात यह निकल कर आई थी कि सेबी प्रमुख होते हुए भी Madhabi Puri Buch ICICI से भी सैलरी ले रही थी। और इसके बाद उन्होंने मोदी सरकार पर भी सवाल खड़े किए थे कि आखिर आपकी निगरानी में ये सब कैसे हो गया, क्या आपने सबकी जांच नहीं की थी, क्यों एक ही समय पर वो दो जगह से सैलरी उठा रही है। तो इस तरह के तमाम सवाल PM modi पर भी खड़े हुए थे, मोदी सरकार पर भी खड़े हुए थे। क्या कुछ कहा था Pawan Khera ने, सुन लेते हैं।
आए थे और नजरअंदाज कर दिए तो साहब हम क्या कहें, आप ही समझ जाइए। और नहीं आए थे, कैसी सरकार चला रहे हो साहब। ये हो सकता है कि एसीसी को आपने पूरी तरह से अपने एक अधिकारी के हाथ में दे रखा हो कि भाई जो तुम करोगे हमें मंजूर है, ये भी हो सकता है, हमें नहीं मालूम, हम तो जानना चाहते हैं प्रधानमंत्री से। तीसरा सवाल, क्या प्रधानमंत्री को यह जानकारी थी, was the prime minister aware कि जो सेबी की चेयरपर्सन है वो एक ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पे बैठी हैं, ICICI से तनख्वाह ले रही हैं, इनकम ले रही हैं, सेबी की होल टाइम मेंबर बनकर भी ले रही हैं। Was the Prime Minister aware of this office of office of profit issue? We want to know this. चौथा सवाल हमारा प्रधानमंत्री से, क्या प्रधानमंत्री को यह मालूम है कि सेबी की होल टाइम मेंबर जो कि ICICI से इनकम और सैलरी ले रही हैं, फिर उसके बाद वो चेयरपर्सन बनती हैं, उस सेबी के सामने ICICI के कई लंबित मामलों पे जजमेंट दी जा रही है। आज ही आपने पढ़ा होगा, ये इकोनॉमिक टाइम्स में आज छपा है, ये देखिए कि सेबी ने अपनी ही गाइडलाइंस बदल दी ICICI की मदद करने के लिए। अब समझ में आ रहा है क्यों बदली? ये आज की खबर है, पुरानी नहीं है। तो मैं स्टोरी जब हम तैयार कर रहे थे तो आज आई है, ये स्टोरी तो पहले से तैयार हो रही। तो प्रधानमंत्री को क्या ये जानकारी थी? ईसॉप की भी एक पॉलिसी है। सेबी की मेंबर को या सेबी की चेयरपर्सन को ईसॉप के लाभ ICICI से इतने वक्त ICICI छोड़ने के बाद भी क्यों मिलते रहे? हम और आप कोई कंपनी छोड़ते हैं, ईसॉप की एक पॉलिसी होती है, तीन महीने की होती है, छह महीने, जो भी होती है पॉलिसी आपको मालूम, लेकिन इनको इतने सालों बाद कैसे मिल रहा है? उसका टीडीएस भी ICICI दे रहा है। ये हो क्या रहा है? क्या प्रधानमंत्री को ये जानकारी थी? Was the Prime Minister aware of this? अब हम एक ऐसा सवाल पूछ रहे हैं जिसका जवाब शायद हम सब जानते हैं, लेकिन फिर भी हम पूछना चाहते हैं। आजकल प्रधानमंत्री गुस्से में ही सही माफी मांग भी लेते हैं, कभी-कभी पत्थर मारते हुए माफी मांगते हैं, लेकिन मांग रहे हैं, यू टर्न भी ले रहे हैं, तो शायद जवाब दे दें कि साहब सेबी की चेयरपर्सन के बारे में इतना तथ्य है, हिंडनबर्ग में जो आया वो अलग, सुप्रीम कोर्ट से जो छिपाया वो अलग।
यानी विपक्ष के सवालों ने मोदी सरकार को बता दिया था कि विपक्ष के पास सबूतों का भंडार है और इसलिए विपक्ष के सवालों से बचना इस बार आसान नहीं रहने वाला है। और इससे सरकार पहले ही परेशान थी कि इसी बीच अब खबर आ गई कि मामले में भ्रष्टाचार समेत तमाम आरोपों की जांच अब पीएसी करेगी। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए dblive. नमस्कार।